करपूर गौरं करुणावतारं संसार सारं भुजगेंद्रहारं सदा बसंत रिद्यार बिंदे भबं भवानी सहितन नमामी इसका मतलब है जो करपूर जैसे गौर वर्ण वाले हैं, करुणा के अवतार हैं, संसार के सार हैं और भुजंगों का हार धारन करते हैं वे भगवान शिव माता भवानी सहित मेरे हरदय में सदैव निवास करें और उन्हें मेरा नमन है। आज का वीडियो इस मंत्र के साथ शुरू करने की पीछे की वजब बेहत खास है। इस मंत्र से भगवान शिव की स्तुती की जाती है। कुछ ही दिनों में महादेव को समर्पित सावन का पावन महीना शुरू होने वाला है। सावन में सोमवार की खास मान्यता होती है, जिसमें महादेव की पूजा अर्चना का खास महत्व होता है। हिंदू मान्यताओं के अनुसार सावन के सोमवार पर महादेव की पूजा करने से मंचाहा फल प्राप्त होता है। इसी कड़ी में लोकल 18 ने देवगर के प्रसिद ज्योतिश आचार्य पंडित नंकिशोर मुदगल से खास बातचीत की है। इस साल सावन का महीना कब से कब तक चलेगा? शिव भक्तों के लिए ये खास महीना कब शुरू होगा? आईए जानते हैं सीधा ज्योतिश आचार्य पंडित नंकिशोर मुदगल से इस बार सावन जो है वह 29 दिन का लगा हुआ है लेकिन 29 दिन में ही 500 मुवार पढ़ रहा है जो अत्यंत मंगल दायत है इस साल सावन का महीना बेहत खास होगा इसकी जानकारी भी ज्योतिश आचार्य पंडित नंकिशोर मुदगल ने दी है सुनिए शावन का महीना अती पावन महीना है और वह महीना जो है वह बोले नात को समर्ती थे इस बार बहुत दिनों के बाद ऐसा संजोग बन रहा है कि स्वामवार से प्रारंब हो करके स्वामवार को ही विसर्जं हो रहा है सावन यानि प्रारंब भी सोंगवार से और अंत भी सोंगवार से तो ऐसा संजोग बहुत दिनों के बाद लगा है इस बार सावन में सावन का महीना और सप्ताह में सोंगवार का दिन ये संकर भगवान भोले नाथ भूत भावन पतित भावन उनको समर्पित रहता है इसलिए इस बार का सावन बहुत खास रहने वाला है इस बार के सावन में भोले नाथ की विसेश कृपा होने जा रही है तो कि भोले नाथ का ही दिन से प्रारम हो रहा है और भोले नाथ के दि 22 जुलाई से शुरू हो रहा है और इसका समापन 19 अगस्त को होगा इस साल सावन के महीने में कुल 5 सोमवार आएंगे खास बात ये है कि 22 जुलाई और 19 अगस्त दोनों ही दिन सोमवार है आपको बता दे कि 22 जुलाई को पहला सोमवार 29 जुलाई को दूसरा सोमवार 5 अगस्त को तीसरा सोमवार, बारह अगस्त को चौथा सोमवार और उन्नीस अगस्त को पांचवा सोमवार पड़ेगा, जो की बेहत खास होने वाले हैं। लोकल 18 के लिए देवघर से परमजीत सिंग की रिपोर्ट